आज की इस वीडियो में हम जो सेंटेंसेस सीखेंगे वो passive के सेंटेंसेस हैं और आज की हमारी वीडियो कल की वीडियो से रिलेट करती है। तो कल की वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ से आप वो वीडियो देख सकेंगे। आज की वीडियो जो है कल की ही वीडियो की passive form है। कल हमने causative verb have इसका यूज़ सीखा था कि हैव हम क्यों यूज़ करते हैं और हैव के क्या मीनिंग्स हैं। देखिए, कॉजिटिव सबसे पहले तो ये कि कॉजिटिव जो हमारे वर्ब्स होते हैं उसमें जो सेंटेंसेस होते हैं उसमें काम हम खुद नहीं करते बल्कि करवाते हैं। हमारे पास पांच causative verb हैं। अब इसमें जो हैव हमारा causative verb है, इसमें हम जो काम करवाते हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दे के करवाते हैं। कल की वीडियो में हमने एक्टिव सेंटेंसेस देखे थे, आज की इस वीडियो में हम उन्हीं की passive form देखेंगे। अगर आपका ये सेंटेंस है मैंने मैकेनिक से कार ठीक करवाई, तो ये एक्टिव है क्योंकि एक्टिव में काम करने वाला मौजूद होता है। यहाँ पर मैंने मैकेनिक से कार ठीक करवाई तो मैकेनिक मौजूद है जिसने कार ठीक की, तो इसका स्ट्रक्चर था सब्जेक्ट, उसके बाद आ गया था हैव, फिर आ गया था आपका पर्सन जिसने काम किया और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब ये सेंटेंस कैसे बनेगा? I had, चूँकि पास्ट है इसलिए हैड आ गया। I had a mechanic fix my car, ठीक है। अब अगर ये सेंटेंस मैं ऐसे कहती हूँ कि मैंने कार ठीक करवाई, अब फोकस कार ठीक करवाने पे है, एक्शन पे है, काम पे है या ऑब्जेक्ट पे है, फोकस करने वाले पे नहीं है। और यहाँ पर काम करने वाला मौजूद भी नहीं है। मैंने कार ठीक करवाई, किसने ठीक की, वो बंदा यहाँ मौजूद नहीं है, तो अब ये passive हो गया। अब हम causative verb have के passive कैसे बनाएंगे? इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपका सब्जेक्ट आ जाएगा, उसके बाद आपका हेल्पिंग वर्ब आएगा। अगर कोई ऐसा टेंस है जिसमें हेल्पिंग वर्ब आता है, जैसे प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, प्रेजेंट परफेक्ट है, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब आएगा। फिर आ जाएगा आपका causative verb have. अब जो भी चेंजेस आएंगी वो हैव में आएंगी अकॉर्डिंग टू टेंस। उसके बाद यहाँ पर आएगा ऑब्जेक्ट, उस चीज़ का नाम जिसके बारे में बात हो रही है, जिसके बारे में सेंटेंस में काम हो रहा है। और उसके बाद आएगी वर्ब की थर्ड फॉर्म, क्योंकि passive में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो इसीलिए यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। अब ये जो सेंटेंस है मैंने कार ठीक करवाई, तो हम कहेंगे आई, हम कहेंगे आई और आई के बाद आएगा causative verb have. अब चूँकि पास्ट है तो हैड आएगा। I had क्या ठीक करवाई है? कार, ये आपका ऑब्जेक्ट है तो आपको आगे my car. I had my car fixed, fixed यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गई। I had my car fixed, मैंने कार ठीक करवाई। I had my car fixed, ठीक है। ऐसे अगर एक्टिव सेंटेंस देखें, मैं मासी से कपड़े धुलवाती हूँ, तो हम कहेंगे I have a maid wash the clothes. और अगर passive बनाएं, मैं कपड़े धुलवाती हूँ, अब यहाँ पे मेड का जिक्र नहीं है, तो हम कहेंगे I have the clothes washed. I के बाद आपका आ गया have causative verb, फिर ऑब्जेक्ट आ गया the clothes, I have the clothes, फिर वॉश्ड, वर्ब की third form, I have the clothes washed. एक और सेंटेंस देखें, हम माली से घास कटवा रहे हैं, तो सिंपल हो जाएगा we are having a gardener cut the grass. ये सिंपल active form है। और passive में क्या होगा, हम घास कटवा रहे हैं, अब यहाँ माली का जिक्र नहीं है, तो सिंपल आएगा we are having, We are having, फिर घास कटवा रहे हैं, ऑब्जेक्ट आपका घास है, ग्रास है, तो आपको अगर we are having the grass cut, cut की सेकेंड और थर्ड फॉर्म भी कट है, तो we are having the grass cut. मैं तुमसे चाय बनवाती हूँ, एक्टिव हो गया, I have you make tea, I have you make tea. अब मैं अगर कहूँ मैं चाय बनवाती हूँ, passive हो गया, तो सिंपल आएगा I have tea made, I फिर causative verb have, फिर टी ऑब्जेक्ट और फिर वर्ब की third form made, I have tea made. तो आप कुछ सिर्फ passive sentences देख लेते हैं। मैं नोट लिखवाती हूँ, I have a note written, I have फिर आ गया a note object written, verb की third form written, I have a note written. मैं खाना पकवाती हूँ, I have food cooked, I have food cooked. मैंने कमरा साफ करवाया, I had, past है इसलिए हैड आ गया, I had the room cleaned, I had फिर ऑब्जेक्ट आ गया the room cleaned. मैंने कॉपीज चेक करवाई, I had copies checked, I had copies checked. तो इन सेंटेंस में काम करने वाला नहीं थे इसलिए ये passive थे। कुछ सेंटेंसेस आप बनाइए, जैसे कि मैं ख़त लिखवा रही हूँ या मैंने कपड़े सिलवाए, इस तरीके के सेंटेंसेस कुछ आप बनाइए। मैं कपड़े इस्त्री करवाती हूँ, मैं घर साफ़ करवाती हूँ, इस तरीके के सेंटेंसेस आप बनाइए passive में। सिंपल सा है, बस रिव्यू देख लें आप एक बार कि सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आपका हैव आ जाएगा causative verb, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आएगा जिस पे काम हो रहा है, जो काम किया जा रहा है, और उसके बाद आपका वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। बहुत सिंपल है, बस जहन में ये होना चाहिए कि आपका अगर causative verb have है तो इसमें आप रिस्पॉन्सिबिलिटी दे के काम करवाएंगे। ठीक है, सिंपल सा स्ट्रक्चर है। कुछ सेंटेंसेस बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए। एक्टिव में जो सेंटेंसेस बनाए हैं उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से एक्टिव सेंटेंसेस देख लीजिएगा और यहाँ से passive. तो causative verb have के एक्टिव और passive दोनों सेंटेंसेस आ जाएंगे। प्रैक्टिस कीजिए, सेंटेंसेस बनाइए। Keep staying with us. Thanks for watching.